Good morning friends, welcome to DM Bhatt English Medium and welcome to RAnkers Channel. Last lecture में हमने चैप्टर नंबर 15 के सम स्टार्ट किए थे, दो एग्जांपल्स किए थे। ओके, तो अभी आ जाओ वीडियो नंबर 3 पे, उसमें हम आगे एग्जांपल्स ले जाते हैं। ठीक है, चलो अभी आ जाओ एग्जांपल नंबर 3 पे। हमें क्या बोला हुआ है, a die is thrown 1000 times, 1000 times with the frequency frequencies for the outcomes 1, 2, 3, 4, 5 and 6 as given in the following table. हमें एक टेबल दिया हुआ है, find the probability of getting each outcomes. Okay, हमें पता है अगर हम डाइस थ्रो करेंगे तो हमें 6 आउटकम्स मिल सकते हैं, या तो 1, या तो 2, या तो 3, या तो 4, या तो 5, या तो 6, उसमें से कोई एक मिलेगा। ओके, अभी हमें ऐसा बोला हुआ है, हमने 1000 टाइम्स डाइस थ्रो किया तो हमें कौन सा आंसर कितनी बार मिला वो हमें उस टेबल में दिया हुआ है। देखो आउटकम 1 वो कितनी बार मिला हमें, 179 टाइम्स। 2 वो कितने टाइम्स मिला हमें, 150 टाइम्स। वैसे ही अप टू अप टू 6। बोलो डन बेटा। ओके, तो हर एक आउटकम्स के लिए हमें Probability फाइंड करने को बोला है। ठीक है, बोलो क्वेश्चन पता चल गया आपको, पक्का ना? ओके चलो, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने हो गए हमारे, 1000। क्यों? क्योंकि हमने 1000 टाइम्स डाइस थ्रो किया हुआ है। ओके डन ना। चलो तो अभी इवेंट 1 लेते हैं। इवेंट 1 कौन सा होगा, 1 आने के चांसेस, उसका मतलब P of E one, probability of getting 1 है ना। तो 1 आएगा उसके चांसेस, उसकी Probability कितनी है, तो उसके लिए फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा। तो फॉर्मूला हमें पता है, जो हमें चाहिए वो outcomes divided by total possible outcomes, मतलब number of favourable outcomes upon number of total possible outcomes. तो फेवरेबल आउटकम्स 1 के लिए कितने हैं, तो हमें पता है टेबल दिया हुआ है, 1 कितने टाइम्स आया, 179 टाइम्स। तो उसका मतलब हमारा आंसर क्या होना चाहिए, न्यूमरेटर में 179 divided by total possible outcomes हमारे 1000 है, वो हमें पता है, है ना। तो डिवाइडेड बाय 1000, तो अभी डिवाइड कर दिया यानी 0.179। बोलो क्लियर बेटा, अभी इजी पता चला। वैसे ही अभी हमें 2 के लिए चाहिए, तो Probability इवेंट 2 ले लेते हैं। पी ऑफ ई टू क्या होगी, Probability of getting 2। ओके बोलो क्लियर बेटा, डन। चलो तो उसके लिए भी फॉर्मूला पहले अप्लाई कर दे, हो गया formula apply, number of favourable outcomes divided by number of total possible outcomes, है ना। चलो 2 कितने टाइम्स आया है, 150 टाइम्स, उसका मतलब न्यूमरेटर में हमें कौन सी वैल्यू पुट करनी पड़ेगी, 150 डिवाइडेड बाय टोटल कितने हैं, 1000 है ना, 0 0 cut, so fifteen upon hundred मतलब ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन। बोलो क्लियर बेटा? अभी डन, पता चला पक्का? ओके चलो वैसे ही आगे जाते हैं तो अभी थ्री के थ्री की बारी, तो इवेंट थ्री ले लेते हैं, P of E three, probability of getting three. Okay तो फॉर्मूला सेम वे वही लगा देते हैं, number of favourable outcomes divided by number of total possible outcomes. Okay done. चलो थ्री कितने टाइम्स आया? 157 टाइम्स, तो न्यूमरेटर में वही पुट करना पड़ेगा। सो 157 डिवाइडेड बाय 1000, तो अभी थ्री जीरोस कट करेंगे तो 0.157। बोलो क्लियर? पक्का? डन। ओके अभी फोर के लिए तो पी ऑफ ई फोर ले लेते हैं, probability of getting four. Okay चलो Probability ऑफ गेटिंग फोर, तो उसके लिए पहले तो फॉर्मूला अप्लाई कर दे। फॉर्मूला हमें पता है, number of favourable outcomes divided by number of total possible outcomes, है ना। चलो फोर कितने टाइम्स आया? 149 टाइम्स, तो न्यूमरेटर में वही पुट करना पड़ेगा, तो 149 डिवाइडेड बाय 1000। ओके तो आंसर क्या मिलेगा? 0.149। बोलो क्लियर बेटा? अभी डन। चलो सेम वे अभी फाइव के लिए, तो P of E four five, तो पी ऑफ ई फाइव क्या होगा? Probability ऑफ गेटिंग फाइव, कि अगर हम डाइस थ्रो करेंगे तो उस पर फाइव आंसर आए, उसकी चांसेस कितने, उसकी Probability कितनी है ना। तो चलो फॉर्मूला अप्लाई कर दो। फॉर्मूले में हमें चाहिए फाइव, फाइव कितने टाइम्स आया? 175 टाइम्स, तो वो पुट करना पड़ेगा, यानी 175 डिवाइडेड बाय 1000। ओके तो अभी कट करेंगे तो 0.175। बोलो पता चला? बोलो पक्का? 100%। ओके चलो तो अभी सिक्स के लिए तो पी ऑफ ई सिक्स ले लेते हैं, तो पी ऑफ ई सिक्स क्या होगा? Probability ऑफ गेटिंग सिक्स, है ना। तो चलो सिक्स है तो उसके लिए पहले फॉर्मूला, फॉर्मूला हमें पता है, तो सिक्स कितने टाइम्स आया हुआ है? 190 टाइम्स, है ना। तो 190 डिवाइडेड बाय 1000, तो यहाँ पे भी ज़ीरो ज़ीरो कट, तो क्या बचा अभी? नाइनटीन बाई थाउ हंड्रेड, मतलब ज़ीरो पॉइंट नाइनटीन, ये हमारा आंसर। बोलो क्लियर बेटा? अभी तो हर एक इवेंट के लिए हमने Probability फाइंड कर दी। बोलो पता चला कैसे किया? पक्का ना? इजी। चलो नेक्स्ट आ जाओ एग्जाम्पल नंबर फोर पे। उसमें हमें क्या बोला हुआ देखो, on one page of telephone directory there were 200 telephone numbers. The frequency distribution of their unit place digit, for example in the number this unit place is 3, है ना। तो the unit place digit is 3 given in the table. Table अभी दिया हुआ है। Without looking at the page, the pencil is replaced on one of these number. That means the number is chosen at random. What is the probability that digit in e, its unit place is 6?
मतलब आपको पता होगा बेटा, आपका फादर हो या ग्रैंडफादर हो, वो एक डायरेक्टरी मेंटेन करते होंगे। अभी तो मोबाइल है तो मोबाइल में हम फ़ोन डायरेक्टरी यूज़ करते ही है, है ना। लेकिन पहले जब मोबाइल नहीं था या तो जो हमारे जो ग्रैंडफादर है वो क्या करते हैं, एक डायरेक्टरी मेंटेन करते हैं, टेलीफोन डायरेक्टरी। तो उसमें सारे नंबर्स लिखे होते हैं, फलाने भाई का ये नंबर है, फलाने भाई का ये, ढिकने भाई का ये, ऐसे नंबर्स सेव करते हुए लिखे होते हैं, है ना। तो वो जो नंबर्स है उसमें 200 टेलीफोन नंबर्स लिखे हुए हैं डायरेक्टरी में। तो सारे नंबर्स के जो यूनिट प्लेस है ना, वो यूनिट प्लेस कितने टाइम्स आया उसके लिए हमें ये टेबल दिया हुआ है। जो यूनिट प्लेस है उसमें ज़ीरो कितने टाइम्स आया, 22 टाइम्स, 1 26 टाइम्स आया, up to up to 9 20 times आया, वैसा हमें बोला हुआ है। ओके, अभी हमें क्या करना है, अगर रैंडमली एक नंबर चूज करे तो उसमें जो यूनिट प्लेस होगा उस वो यूनिट प्लेस में 6 होगा, उसकी Probability हमें फाइंड करनी है, है ना। चलो तो एक काम करते हैं, पहले ले लेते हैं total number of possible outcomes 200, क्योंकि टेलीफोन नंबर्स कितने हैं 200 है ना। बोलो डन बेटा, क्लियर। चलो अभी हमें क्या चाहिए, 6 चाहिए, तो पी ऑफ ई वन ले लेते हैं, probability of getting 6 in unit place. Okay, तो उसके लिए पहले तो फॉर्मूला हमें पता है, number of favourable outcomes divided by number of total possible outcomes, है ना। बोलो क्लियर ना, डन ना, पक्का 100%। चलो तो अभी एक काम करो, 6 चाहिए तो 6 कितने टाइम्स है हमारे पास, 14, तो हमें क्या लिखना पड़ेगा, 14 डिवाइडेड बाय 200, क्योंकि टोटल नंबर तो 200 है ना। बोलो क्लियर बेटा, अभी डन। अभी आपको नेक्स्ट आपको यूज करना हो, कट करना हो तो सेवन टू ज़ा, इसको बोल सकते हैं हंड्रेड टू ज़ा, two two cut seven upon hundred मतलब जीरो पॉइंट जीरो सेवन। बोलो क्लियर, आ गया यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो सेवन। बोलो डन बेटा, अभी पता चला पक्का 100% क्लियर। चलो तो अभी बेटा नेक्स्ट पे आ जाओ, एग्जाम्पल नंबर 5। ओके चलो उसमें हमें क्या बोला हुआ है, उसमें हमें बोला हुआ है the record of weather station shows that out of past 250 consecutive 250 consecutive days its weather forecast for were correct 175 times. Okay, what is the probability that on a given day is it was correct? देखो सबसे पहले तो हमें वेदर स्टेशन का फोरकास्ट दिया हुआ है 250 डेज का, उसमें हमें बोला हुआ है कि उसमें से जो 250 डेज उन्होंने फोरकास्ट किया उसमें से 175 टाइम्स करेक्ट हुआ।
ओके डन तो उसमें अभी फ़र्स्ट Probability हमें फाइंड करनी है कि अगर हम वो 250 डेज़ में से कोई एक डे सिलेक्ट करें तो वो सिलेक्टेड डेज़ करेक्ट फोरकास्ट हुआ होगा, उसकी Probability फाइंड करनी है। है ना? तो चलो सबसे पहले तो total number of days 250 मतलब total number of possible outcomes कितने हो गए? 250 ओके डन चलो अभी हमें क्या करना है? हमें चाहिए करेक्ट डेज़ तो वो हमें पता है 175 है। तो weather weather forecast were correct okay done तो अगर 250 में से 175 डेज़ करेक्ट हुआ है तो करेक्ट नहीं कब हुआ होगा? मतलब कि weather forecast were not correct तो उसके लिए 250 माइनस करेक्ट डेज़ तो करेक्ट कितने हैं? 175 तो 75 डेज़ ऐसे हैं जिसमें वो करेक्ट नहीं था। ओके डन चलो, अभी हमें फ़र्स्ट Probability फाइंड करनी है कि वो एक वन डे जो हम सिलेक्ट करेंगे उसमें फोरकास्ट सही होगा। तो पी ऑफ़ ई वन ले ले। चलो P of E one probability of getting correct तो उसके लिए फॉर्मूला अप्लाई कर दिया हमने। चलो, अभी करेक्ट डेज़ कितने हैं? 175 तो न्यूमरेटर में 175 डिवाइडेड बाय टोटल कम पॉसिबल आउटकम्स कितने हैं? 250 सो डिवाइडेड बाय 250 बोलो क्लियर बेटा? डन पता चला? पक्का? ओके अभी आपको कट करना हो तो आप कट कर सकते हो। ओके चलो, उसके बाद अभी सेकंड नंबर हमें बोला हुआ है what is the probability that it was not correct मतलब वो जो 250 डेज़ है, उसमें वन डे हम सिलेक्ट करेंगे तो वो वन डे में फोरकास्ट करेक्ट नहीं होगा, उसकी Probability क्या है? तो उसके लिए पी ऑफ़ ई टू ले लो, है ना? Probability of getting not correct okay चलो तो उसके लिए फॉर्मूला पहले तो अप्लाई कर दिया हमने। फॉर्मूला आपको कंपलसरी हर एक इवेंट के लिए लिखना पड़ेगा, नहीं लिखोगे तो मार्क्स नहीं मिलेगा। ओके डन चलो, कितने डेज़ इतने जितने करेक्ट नहीं हुआ है? Seventy five so seventy five divided by two fifty okay तो यहाँ पे भी आपको अगर कट करना हो तो ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा और ट्वेंटी फाइव टेन ऐसा करके आप करेक्ट कैंसिल आउट कर सकते हो। ओके डन ना? पक्का? इसका आंसर अप्रोक्सीमेट आएगा ज़ीरो पॉइंट सेवन एंड इसका आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री ओके बोलो क्लियर बेटा अभी? डन पता चला? पक्का?